ना, क्योंकि ज्ञान मार्ग का प्रतिनिधित्व करने वाले कवि कौन है? कबीरदास। बहुत सही बेटा, कबीरदास। और इधर प्रेम मार्ग में कबीरदास इधर हैं। अब जाइए प्रेम मार्ग में आइए। प्रेम मार्ग का प्रतिनिधित्व करने वाले कवि, अरे बेटवा रास्ता जिन चेंज करे उसी चल दौड़िए पटरी पर जिस पर खड़े आप हैं, रोड पर चेंज करिए। हाँ बताइए तुम। हाँ सूरदास, सही बताया। सूरदास तो प्रेम के पोषक तो नहीं थे, सूरदास प्रेम के पोषक नहीं थे। हाँ अब तो का मरबे एकाक सही हो जाए। और कोई शख्सियत है? हाँ हाँ, क्योंकि जब आप पटरी उतर गया है तो फिर पटरी चढ़बा ना जाना था। अब बालिकाओं में कोई ऐसी सुकन्या है जो कम से कम लाजवाब, शानदार और जानदार प्रदर्शन दे सके, इसका उत्तर दे ले। इसका है कोई? सब मुर्दा हैं, कोई जिंदा नहीं। बोलिए, चलिए, मतलब दिमाग पर नहीं है। देखिए यहाँ पर कबीरदास, यहाँ पाएंगे आपके मलिक, मलिक मोहम्मद, नाम सुना, मलिक मोहम्मद जायसी। जायसी कह देंगे तब भी लोग सही माना जाएगा। जायसी प्रेम मार्ग के पोषक मलिक मोहम्मद जायसी और ज्ञान मार्ग के पोषक कबीरदास। बैठ जा, थक गए हो, बैठ जा, बैठ जा, आपके पांव दुखते होंगे। चलिए आप देखिए, क्योंकि कबीरदास, कबीरदास का काल का कालांतर क्या था? कक्षा नौ के विद्यार्थी बताएंगे अब। कबीरदास के काल के कालांतर क्या था? और हिंदी बोलें, देसी भाषा में ना। हाँ, अर्थात कबीरदास का जन्म कब रहा? आएगी समझ में कि एकदम शुद्ध देसी भाषा वही। अब बताइए, कक्षा नौ के छात्र और छात्राएं बोलिए, नहीं जीवन पर है, नहीं पता बात बताएंगे दस वाले। कबीरदास का कालावधि क्या थी? कालावधि क्या थी? अर्थात कब पैदा हुए थे? पता नहीं है। जाए दिए के ना छोड़ा।
हाँ, चौदह सौ पचपन। अब बेटवा जी तू बताई दे कि चौदह सौ पचपन बतावल बाटे, ई सन रहल बाटे कि संवत रहल बाटे कि शताब्दी रहल बाटे? हाँ, संवत क्या? चौदह सौ आपने कहा संवत है यह ना, चौदह सौ पचपन। अब बताओ इसका सन क्या होगा? तेरह सौ अट्ठानवे। तेरह सौ अट्ठानवे क्यों हुआ? सत्तावन कौन जेठ कौन लहुरा? संवत जेठ लहुरा के बाटे। और बताइए, अब आइए शताब्दी पर। शताब्दी क्या होगा? हाँ, कि चौदहवीं? हाँ, चौदहवीं, चौदहवीं शताब्दी। आप बताइए कितना वर्ष पहले पैदा हुए थे? आज से कितने वर्ष पहले? आज से कितने वर्ष पहले पैदा हुए थे? साढ़े छह सात छह बताओ। यदि आप मान लेते तेरह सौ अट्ठानवे में इनका आविर्भाव हुआ था, जन्म हुआ था, अर्थात आज से कितने वर्ष पहले पैदा हुए? हाँ बोला हो, कितना होगा? सवा छह होगा, साढ़े छह होगा, सात होगा?
ये लाइव चल रहा है आपका होगा।
बोलिए। ये कह सकते हैं आज से लगभग छह सौ वर्ष से पूर्व है, पहले है, है ना? अर्थात सवा छह साढ़े छह के बीच है आज से। तो हम छह वर्ष छह सौ वर्ष पहले मान लेते हैं, और जब छह सौ वर्ष पहले मान लेते हैं तो आप कक्षा नौ में आपके गुरुजी पढ़ाए होंगे, यहाँ तो मौजूदा पढ़ भी रहे हैं, आप पढ़ करके रिटायर हो गए होंगे कक्षा नौ से ना। तो इस पर चौदहवीं शताब्दी में कबीरदास कहा करते थे, तो वह दौर रहा होगा ना। अब देखे होंगे, इसमें भी देख लीजिएगा, तारीख जब देखेंगे तो पता चलता है कि यह जो चल रहा है यह मुगलों का शासन रहा होगा ना। जब कबीरदास आए थे तो उसमें निश्चित था सिकंदर लोदी रहा होगा। सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी, इब्राहिम लोदी, पढ़े नहीं पढ़े हो? तीन लोदी आते हैं, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, बहलोल लोदी।
तो कबीर जब जन्म लिए थे तो उसमें देश में सिकंदर लोदी था। कौन था? सिकंदर लोदी था। निश्चित है भारतीय समाज क्या थी? विकृतियाँ रही होंगी, छुआछूत, ऊंच ऊंच नीच, भेदभाव था ना। तो उस समय कबीरदास से उद्बोधन करते थे, कबीरा कहता जात है, कबीरा कहता जात है, सुनता है सब कोई। भाषा समझिएगा आप, कक्षा नौ कक्षा दस दोनों के विद्यार्थी शरीक हैं यहाँ पर, और शरीक किस लिए हैं? आपको शिरकत भी करना है। तो कबीरा कहता जात है, सुनता है सब कोई, राम कहे भल होइला, राम कहे भल होइला, नहीं तर भला न होई। कबीरदास कहते थे कि राम शब्द कहने से लोगों को मुक्ति मिल जाएगी। उद्बोधन था भारतीय समाज के, बहुत इसमें कबीर पर है, और वहां चलेंगे तो लंबा समय लगेगा, क्योंकि कबीरदास सामाजिक विसंगतियों पर, सामाजिक विकृतियों पर, सामाजिक बुराइयों पर, सामाजिक पाखंड पर, सामाजिक अंधविश्वास पर, सामाजिक कृतियों पर, सामाजिक भेदभाव पर बड़ा करारा प्रहार किया है उन्होंने, क्योंकि इन्होंने मूर्ति पूजा पर भी करारा प्रहार किया है इन्होंने। उन्होंने कहा यह है कि पाहन पूजे हर मिले, पाहन पूजे हर मिले, क्यों न पूजू पहाड़। छोटा सा पथरा पूजने से यदि परमात्मा मिल जाता है तो लंबा समय लगता है, और पहाड़ पूजा जाए तो जल्दी भगवान मिल जाएंगे। कहते थे ना यहीं पर कबीर का तो बहुत कुछ है, लेकिन वो चर्चा करेंगे तो लंबा समय खींचेगा इस पर। तो कभी मौका देंगे तो हम बोल देंगे आपको, क्योंकि दस पास होने कक्षा ग्यारह हिंदी लोगे तो कबीर मिलेंगे। कक्षा नौ वाले विद्यार्थी कबीर को पढ़ करके पीछे ढकेल दिए होंगे। अब पीछे ढकेल दिया उसे, उससे इनका कोई रिश्ता उश्ता नहीं रह गया है। पढ़ चुके हैं भैया ना, परीक्षा देंगे दस पहुंच जाएंगे। कबीरा खड़ा, कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुआठी हाथ। कबीरा कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुआठी हाथ, जो घर फूके या पड़ा, जो घर फूके या पड़ा, सो चले हमारे साथ। और कहते थे कबीरदास की उल्टी बानी, कबीरदास की उल्टी बानी, बरसे कंबल भीजे पानी। बहुत इसमें हम लाइनें हैं, अब बताएंगे तो लंबा समय जाएगा। और इधर देखिए, क्योंकि कबीरदास के तीन प्रमुख रचनाएं भी बताई जा रही हैं। कौन कौन है? आ? साखी शब्द रमायणी, साखी शब्द रमैनी, इनकी तीन शाखाएं हैं। ये रचना ना मानिएगा, ये कबीर की शाखा जो आपके हिंदी साहित्य पर पढ़ने का सुअवसर मिलता है। लेकिन इनका मूल ग्रंथ जानते हो? कबीर का मूल ग्रंथ को लेख है, उस ग्रंथ का नाम है बीजक। क्या नाम है? बीजक। बीजक से लिया गया साखी शब्द रमैनी, और कक्षा नौ में आप साखी पढ़े भी होंगे
हाँ जी।
ना, लेकिन एक भी दोहा याद नहीं है साखी का। दस वाले बो, हाँ बेटा बताइए, चुनौती स्वीकार कर लेते हैं आप, बोलिए।
जब मैं था तब हरि नहीं, अब मैं हूँ हरि नाय, प्रेम करे विसाख जामे गुण।
इसका मतलब
जब मैं, जब मैं मतलब अहंकार था तो मैं नहीं था, और जब अहंकार है, जब अहंकार था तो गुरु नहीं था, तब ईश्वर नहीं था, और जब अहंकार नहीं है तब प्रभु, प्रभु है।
सही बताया है, थोड़ा सा शुद्ध कर लीजिएगा। इन्होंने ये कहा जब मैं था तब हरि नाही, मैं बदल रहा हूं। जब मैं था तब हरि नाही, अब हरि है मैं नाही। जब मैं था तब हरि नाही, अब हरि है मैं नाही। सब अधियारा, सब अधियारा मिट गया, दीपक देखा माय, दीपक देखा माय। उन्होंने ये कहा कि जब मेरे अंदर अहंकार था तो ईश्वर नहीं था, और जब मेरे अंदर अहंकार दूर हो गया था तब परमात्मा से क्या हुआ था? दीदार हो गया था, अर्थात दर्शन हो गया था ना। कक्षा नौ वाले बताएं पहली लाइन कबीर का याद है? कक्षा नौ में साखी की पहली लाइन, पहला पंक्ति याद है? ना ही कह, ना ही कह। कबीर की पहली लाइन है कि सतगुर हमसे रीस कर ये कहा प्रसंग, सतगुर हमसे रीस कर कहा, सतगुर हमसे रीस कर ये कहा प्रसंग, और बरसा बादल प्रेम का भीग गया सब अंग। क्या पढ़ते यार तुम लोग? हमारा आधा लाइन हमारी हो, आधा आपकी हो, मैं मान लेता हूँ हिंदी के बहुत बड़े पोषक हैं। जब मुझे पूरा वाक्य बोलना पड़ता लगता है आप हिंदी से कोई सरोकार, कोई नाता, कोई रिश्ता, कोई संबंध नहीं है। जब आप हमारे स्वर से स्वर मिलाते हैं, ध्वनि से ध्वनि मिलाते हैं, वाक से वाक मिलाते हैं, शब्द से शब्द मिलाते हैं, तो लगता है आप हिंदी के बहुत ही कर्मठ विद्यार्थी हैं। और जब खामोश रहते हैं तो लगता है आपके दिलों में हिंदी का कोई वास ही नहीं है। और आप हिंदी एक ऐसा विषय है कि आप हर जगह कोई भी रंगारंग कार्यक्रम होता है तो उसे हिंदी शब्द से बोलना पड़ता है, बोलना पड़ता है ना। तो इसमें कबीर के साखी शब्द रामायण इधर देखें, जायसी को लेकर के, जायसी का एक रचना अच्छी रही है जो महाकाव्य के नाम से है, उसका नाम है, है तीन का प्रमुख देख लो इसको भी। एक है पद्मावत, क्या है? पद्मावत, इनका महाकाव्य है। एक है आपका अखरावट, अख अखरावट, और एक है आखिरी। हाँ बेटा, आखिरी कलाम है। ठीक, ये निर्गुण काव्य धारा की दो प्रमुख धाराएँ हैं, और ये धारा पहले भी थी, ये धारा आज भी है, और ये धारा कल भी रहेगी। होते हैं ना कि समाज में दो तरह के उपासक हैं, एक ईश्वर को मानने वाला है और ईश्वर को न मानने वाला है, आस्तिक और नास्तिक। जो ईश्वर को मानते हैं वह आस्तिक होते हैं, जो नहीं मानते वह नास्तिक हैं। तो दो तरह के आज भी हैं, इसके पहले भी थे और कल भी ये लोग रहेंगे कि समाप्त हो जाएँगे। अब ये कह दिया जाए कि फैजाबाद मतलब कि राम का प्राणों का प्रतिष्ठा होने जा रही है ना, तो निश्चित है क्या वो सब मान लेंगे? नहीं, क्योंकि ये भारत में बहुत से संप्रदाय के लोग हैं, अलग-अलग ढंग से अपना ईश्वर को मानते हैं। चलिए वहां जा रहा है, देखिए इसको देख करके आइए यहाँ पर सगुण काव्य धारा को लेकर के, सगुण काव्य धारा को कितने भागों में? कई भागों में, दो ही भागों ना, अलगाव जी आप जल्दी करा लेते हैं। निश्चित है कॉम्बिनेशन की बात नहीं करते हैं, कम से कम ये लोग अलगाव जी जल्दी कराते हैं, दो ही भाग में, तीन भाग में। अब यहां देखेंगे, एक होंगे कृष्ण काव्य धारा और एक होंगे कौन? राम, राम काव्य धारा। आ? दो धाराएं बह रही हैं, वह धाराएं पहले भी थी, वह धाराएं आज भी हैं। चलिए दोनों धाराओं पर मैं एक लाइन दे रहा हूं आपको, दोनों धाराओं पर, और इसमें लाइन यह है कि राम राज में दूध मिला, राम राज में दूध मिला, किस राज में घी? राम राज में दूध मिला, किस राज में घी? मोदी राज में चाय मिला, फूक फूक के पी। है नहीं है? ये दो लाइनें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, है नहीं है? जो आज बिल्कुल सटीक बैठ रहा है, जहां जाएंगे चाहिए पूछा थे लोग। एक बार और कह दें, नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। राम राज में दूध मिला, राम राज में दूध मिला, कृष्ण राज में घी, मोदी राज में चाय मिला, फूक फूक के पी।
चलिए अब देखिए बेटा, अब यहाँ पर कृष्ण काव्यधारा है। कृष्ण काव्यधारा के जो पोषक हैं, इधर देखो बेटा, कृष्ण काव्यधारा के जो पोषक माने जाते हैं वैसे सही माना जाए तो वल्लभाचार्य हैं। लेकिन जब वल्लभाचार्य का लड़का विट्ठलनाथ जब अष्ट छाप कवि की स्थापना किया तो उसमें सबसे पहले किसको रखा? सूरदास के। बहुत सही बेटा, सूरदास ना। और यहाँ कहती कौन दास आएंगे? तुलसीदास। बहुत सही बेटा, तुलसीदास। अब इनकी कितनी रचनाएं हैं? तीन थी। आप लोग बिल्कुल कर्मठ विद्यार्थी हैं, आपको सलूट करता हूं मैं। चलिए आज देखिए इसमें कौन पहले हैं? पहले क्या है? पहले सूर सागर हैं, सूर सागर और सूर सारावली। बहुत से बेटवा, साहित्य लहरी। चलिए आइए इधर। आ अब देखिए तुलसी में कौन कौन आएंगे?
विनय पत्रिका
नहीं, क्रम से रखे यार, क्रम से रखे। हाँ भाई लाइन पाया है। और पता चला कि जो जेठ रहल लौरा हो गयल, तो लौरा लौरा जेठ हो गयल। तो ध्यान दीजिएगा पहले क्या आई बात है। अब देखिए कि इसमें सबसे पहले कौन आएंगे? राम चरित बा चरित्र बा बताइए बेटवा। दूसरा क्या है? हाँ जानकी, जानकी मंगल। तीसरा क्या बेटा? गीतावली। चौथा क्या है? दोहावली। पांचवा क्या है? कवितावली। एक बाद क्या है? अरे भैया बहुत बा, पार्वती मंगल। हम ज्यादा नहीं लिखब। अरे कुल क्या लिखब यार। आपके भक्तिकाल का ये आपका बुलका पुत्र से डायग्राम इसका है, चार्ट बना हुआ है। अब तहार सब मन कहे, मन कहे तो उतार ले और मन कहे तो रह दे। अर्जी अर्जी हमार रहल बाटे, मर्जी तोहार रहल बाटे। हाँ आरज के लिख ले। और इसी के बाद मैं अब एंड करता हूँ। हाँ बेटवा,
रामलला में नहीं रचना है।
हाँ बेटवा, और हाँ कुल बात पच्चीस छब्बीस हाँ हाँ बुकवा में तोरे बना, बुकवा में तोरे बना। हाँ अरे कुल काहे करबे भैया, एक दो तो लिखे का है, काहे परेशान होते है, सबके बराबर हिस्सा दे दे तो कले देवे का नहीं बेचारू के। हाँ अब देखिए आपको याद जाते हैं, कल आप लोगों को हम मॉडल पेपर के परिप्रेक्ष्य में कुछ आपको बता देंगे कैसे आएगा, कैसे आपको लिखना है, कैसे नहीं लिखना है। इसलिए या आपको तो तीस वाला जो मिलता है ना, दस नंबर ही तीन परीक्षाएं होती, तीस हो जाता है, तो तीस छक्का एक सौ अस्सी आपको विद्यालय दे ही रहा है, इसमें कोई समझौता नहीं है। यदि किफायती ईमानदारी से आपके साथ पक्षपात नहीं करते हैं तो एक सौ अस्सी मिले चाहे, लेकिन कभी-कभी आरडीएम में ये सवाल खड़ा होता है कि नंबर कम देते हैं आंतरिक नंबर को लेकर के, है ना ये, क्योंकि इसके पहले भी मैं एक बार गया था, मतलब कि दो हजार बाईस तेईस में जमुना सर बैठे हुए थे, तो मैं वहां पर सवाल खड़ा हुआ कि आपके आंतरिक बच्चों को जो नंबर देते हैं वह कम देते हैं। ये तीस में से, ध्यान दीजिएगा, तीस में से केवल दो दो नंबर कम कर दें यदि, कितना हुआ, दो परसेंट, बारह, दो परसेंट कम हो गया। और दो परसेंट मतलब होता है कि जिले में स्थान में आने वाला विद्यार्थी वह विद्यालय में भी स्थान नहीं बना पाएगा, इतना वैल्यू होता है। इसलिए विद्यालय को जो आंतरिक पावर दिया गया है उसे भरपूर विद्यार्थी के पक्ष होना चाहिए। और ओमार मार्कशीट का जो बनेगा बीस नंबर, वो भी आपको मिल गया, तो बीस, तीस, बीस, पचास हो गया, पचास परसेंट पास हो गया था, तीस नंबर आपको मिल गया ना, तीस नंबर। अब बचा कितना है, पचास बचा हुआ निबंधात्मक होगा। अब अब आपको लिखना होगा, लिख करके जो विद्यार्थी बिल्कुल मतलब कि उनका जो सुलेख होगा, उनकी जो लेखनी होगी, उनका जो लिखावट होगा, उनका जो अक्षर होगा और लिखने की शैली जो होगी, यदि बेहतरीन रहा, किफायती रहा और, और अच्छा रहा, तो मैं दावा करता हूं आपको पचास में से चालीस से पैंतालीस नंबर मिल जाएगा आपको। ये चालीस से पैंतालीस मिला तो अब निश्चित है पंचानवे प्लस कर रहे हैं विषय को लेकर के। यदि पंचानवे प्लस करते हैं और छह विषय में आप बाजी मार जाइए, तो मैं, मेरा दावा है कि आप हो सकता है कि प्रदेश में स्थान बना सकते हैं, प्रदेश में ये पंचानवे प्लस किया तो। लेकिन यह, यह जरूरत है कि आप बहुत पढ़ने में टैलेंटेड होंगे, लेकिन लिखावट आपका सुलेख विकलांग है, अपाहिज है, विकलांग है, अपाहिज है, बीमार है, तो मैं दावा करता हूं पास हो जाएंगे, आपको अस्सी प्लस मिल जाएगा, लेकिन आप विद्यालय और जिले या मंडल और प्रदेश में अपना जगह नहीं बना पाओगे।
अरे तो दिव्यांग के व्याख्या का होत है? विकलांग तो कुछ मतलब निकला ताटे, दिव्यांग है ना, दिव्य दर्शन होता है, दिव्य दर्शन, दिव्य समारोह, दिव्य संगम। अब कह दिया तो कह दिया भाई, देश के सबसे बड़े। हाँ बेटवा, कबीरदास न हिंदू थे न मुस्लिम थे, एक इंसान थे। न हिंदू थे न मुसलमान थे, एक इंसान थे। उन्होंने ये कहा करते थे कबीरदास, दुनिया कहा वेद की लेखी, दुनिया कहा वेद की लेखी, कबीर कहा आखिन की देखी। है ना ये तो सब लोग वेद की बात करते हैं, लेकिन कबीर क्या कहते थे? आंखन की देखी। और जब कबीरदास भक्ति करते थे, भक्ति में इस निर्गुण परम ब्रह्म से पहुंचने के लिए, दर्शन करने के लिए कहा करते थे कि अंखड़ियां झाई पड़े, अंखड़ियां झाई पड़े पंथ निहार निहार, और जी भड़िया छाला पड़े राम राम पुकार पुकार, है ना। लेकिन मैं उसी को बदल दिया, मैं उस शब्द को जब बदल दिया तो वहां पर राम की बात है। मैं ये कह रहा हूं कि शिक्षा दीक्षा की लूट लगी है, शिक्षा दीक्षा की लूट लगी है, लौट सको तो लौट, अवंत काल पछताओगे जब यह उम्र जही बीत, ये उम्र जही बीत, ना समझे। वे कहते थे, तुलसी भी कहते थे कि राम नाम की लूट लगी है, लौट सको तो लौट, अंत काल पछताओगे जब प्राणन जही छूट। तो मैं थोड़ा सा उसका और सरल कर दिया कि शिक्षा दीक्षा वह राम नाम रहा न, भक्ति काल रहा हुए, रटे हुए उस सभे, लेकिन तोहार काल आई बाटे। ये जब मौत दिन माने काल मान मौत, आपके काल का कालांतर चल रहा है। तो मैं ये कहा बेटा कि मतलब कि शिक्षा दीक्षा चल रहा ना इस पर, शिक्षा और दीक्षा, शिक्षा दीक्षा की है नहीं, शिक्षा दीक्षा की लूट लगी है, शिक्षा दीक्षा की लूट लगी है, तो लौट सको तो लौट, और अंत काल पछताओगे जब प्राण, ओ सॉरी मतलब कि अंत काल पछताओगे जब यह उम्र, जब यह उम्र जही है बीत। बहुत बात है। अगला एपिसोड नेक्स्ट डे।
हाँ ये सही
अच्छा अच्छा चलिए, मतलब कि जाते जाते कई सवाल ऐसे महत्वपूर्ण खड़े हो जा रहे हैं। आप बहुत ही कर्मठ, बहुत ही मेधावी, बहुत चतुर, बहुत ही चातुर विद्यार्थी हैं। चलिए, मेरे समय को आप बहुत बेखूबी से निर्वहन करा रहे हैं।
यहाँ दिया सूरदास। अब आइए शब्द को लेकर के, जब हिंदी के शब्द कठिन हो, हिंदी के शब्द जब गूढ़ हो, जटिल हो, आपको चुनौती देते हो, आपको चैलेंजिंग करते हो, तोड़ दो से। जवन परिवार बरियार रहल, पांचों भाई कमाल बाटेन, तो पांचों को गोजी कराई दे, कमजोर भन नहीं भन। देखे पांच अंगुली है, एक अंगुली से किसी गाल पर थप्पड़ मारोगे तो उसको चोट नहीं लगेगी, लेकिन पांचों का देखिए मार दीजिएगा, कम से कम दो मिनट तो पूरा अंधा आए, आए ना आए तो। और निश्चित है अलग कर देते हैं, ताकत क्या होती है, दुर्बल हो जाती, कमजोर हो जाती है। आइए देखिए बेटा, दिख रहा है ना, यहां पर मैंने इसको बांट दे रहा हूं। अब संध से संधि विच्छेद हो गया, संधि से संधि विच्छेद हो गया। अब देखना इसमें है, एक सुर मैं ऐसे लिख रहा हूं और एक सुर मैं ऐसे लिख रहा हूं। अब आपको सुना, किसी लड़कों ने कमेंट किया है कि कबीर दा, ओ, सूरदास अंधे थे कि नहीं थे, लेकिन आपकी किताब में जो मोटी हेडिंग स्पष्ट लिखा गया है सूरदास लिखा बना, सूरदास के नीचे लिखा हुआ पद का पदावली, पद लिखा गया है ना। अब आप सूरदास के जीवनी भी लिखते हैं, लिखेंगे, परीक्षा में आएगा, अभी पांच में पाएंगे भी आप। लेकिन आप देखिए मात्रा को लेकर के चर्चा कल हुई थी, मात्रा को लेकर के यहां पर देखिए एक बड़ी मात्रा एक छोटी मात्रा, दोनों के अर्थ में परिवर्तन हो जाएगा। देखा, इसका मतलब है, समझ रहे हो, इसका तात्पर्य होगा अंधा से और इसका तात्पर्य होगा सूर्य से। चलिए आप नाम से पता लगा सकते हैं, सूर्य माने जो प्रकाश देने वाला हो और अंधा माने जो अंधकार में हो। तो यदि ये वाला सूरदास आप किताब में लिखा होता तो मैं मान लेता कि सूरदास पहले से अंधे रहे होंगे, लेकिन लिखने वाला नाम करने करने वाला व्यक्ति जो रहा होगा, ये नाम रख करके आपको गुमराह किया होगा कि जब वास्तव में सूरदास अंधे थे तो तुमने मात्रा में तब्दील क्यों नहीं कर दिया। मात्रा तब ये लिखा होता सूरदास, मान लेते कि सूरदास पहले से अंधे थे ना। जब सूर्य का मतलब सूर्य से है, सूर्य का काम है क्या करना, प्रकाश देना है। तो अर्थात सूरदास, सूरदास देखते थे, नहीं देखते थे। यदि सूरदास देखते ना होते तो सूरदास का सबसे महत्वपूर्ण, दुनिया की सबसे बेहतरीन साहित्य बाल साहित्य है। क्या है? बाल साहित्य है। और सूरदास का दुनिया का सबसे बेहतरीन साहित्य बाल साहित्य, आज तक बाल साहित्य तो कोई ग्रंथ लिखा नहीं है सूरदास के अलावा। तो देखे नहीं तो लिखे कैसे, देखे नहीं तो लिखे कैसे। अब तोरे फिर सवाल आए, कबीरदास लंठे रहन, ना? लंठ माने पढ़ा लिखा ना रहन ना? तो कबीरदास पढ़े नहीं थे, इनका ग्रंथ कौन लिखा? आ? इनका शिष्य रहा होगा, क्या नाम था उसका? वो शिष्य क्या क्या नाम था? धर्मदास। क्या था? धर्मदास। बस, और कोई कमेंट है?
विद्यालय और विद्यालय में का अंतर?
ये तब बताएँगे,
नहीं आप बताओ बिना कहे रहे नहीं बताए।
ये बताएँगे तब जब बताएँगे वर्तनी, तब वर्तनी होता।
ऐसे ऐसे
क्या कहा तुमने?
विद्यालय और विद्यालय में का अंतर?
अंतर उसमें क्या है? देखिए, ये देखिए क्या लिखा गया है। चलिए, और फिर मैं लिख रहा हूं, अब बताइए दोनों में क्या अंतर है। यही जब कभी आपको भविष्य में हमसे पढ़ेंगे तो चर्चा होगी वर्तनी को, लेकिन खुशी प्रजापति के एक छोटा सा कमेंट था और इसके दिल में कई दिनों से है, इसको तंग कर रहा था, परेशान कर रहा था, इसलिए आज का उद्गार के सामने उपस्थित होकर आ गया है। इन्होंने कहा कि विद्यालय और विद्या, ये विद्यालय ही है, इसे कहते हैं विद्यालय, कहते हैं, कहते हैं इसे विद्यालय कहते हैं। इसे यद्यप, यद्यप होता ना, यद्यप यद्यप, ये विद्यालय है और ये क्या विद्यालय है। लेकिन पढ़ते कैसे लोग हैं? जैसे लिखा रहेगा वैसे पढ़ा जाएगा, वैसे मतलब कि उस लोग बताते भी हैं यह क्या है, इसे विद्यालय कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, एक चीज छिपा हुआ है ना, जो यहाँ पर मैं लगा दिया इसमें छिपा हुआ है, इसलिए हम जब ऐसे लिखा रहेगा तो हम इसे विद्यालय कहेंगे ना, और जब ऐसे क्या पढ़ेंगे इसके विद्यालय। लेकिन लोग क्या कहते हैं, प्राथमिक विद्यालय कहते हैं ना, लेकिन वहां लिखा गया प्राथमिक विद्यालय, विद्यालय कहना चाहिए ना कि विद्यालय। जब ऐसे लिखा होगा तब आप कह सकते हैं प्राथमिक विद्यालय, और यहाँ क्या लिखा है, प्राथमिक विद्यालय। और चलिए देखा, दोनों सही है, लेकिन हमारा उच्चारण क्या निकल रहा है ये है ना, दोनों सही है। चलिए शेष कल जानता हूं आपके पास सवाल बहुत खड़े होंगे।